नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ई पोस्टल कोचिंग में। और आज एक हम नया प्रीवियस ईयर क्वेश्चन लेके आ गए हैं आपके साथ, और ये ग्यारहवां नंबर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। G D S to P A exam, P S A exam जो होता है, या M T S to P A S A exam, postman to P S exam, सबके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर्स होता है। और ये जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस होते हैं दोस्तों, अगर आपका सिलेबस कंप्लीट हो गया है इसके बाद इनको लगाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम रेकमेंड करते हैं कि कम से कम इसको आप लोग 10 से 15 सॉल्व करके जाइए, अलग-अलग साल हो गए, अलग-अलग सर्कल हो गए। अगर आप लोग इतना करके चले जाते हैं तो आपका जो थ्योरी थोड़ा भी कमज़ोर था वो भी क्लियर हो जाता है और आप लोग अपने आप को टेस्ट भी कर सकते हैं। तो इसी सी, सीरीज़ को जो हम कंटिन्यू कर रहे हैं, अगर बहुत लोगों ने हमारा बैच ऑलरेडी लिया हुआ है उनके लिए फ्री है ये चीज़। हम टोटल 20 प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को समझा रहे हैं वीडियो लेक्चर में और 20 मॉक टेस्ट ले रहे हैं। अगर आपने नहीं अभी तक ज्वाइन किया है तो आप लोग अभी भी ज्वाइन कर सकते हैं, आराम से एग्ज़ाम से पहले सॉल्व करके जाइएगा, आप लोगों का एग्ज़ाम अच्छे से निकल जाएगा और आप लोगों को भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। अब ये जो वीडियो लेक्चर्स है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के जो लेक्चर है, इसको बनाने का मतलब ये है कि सबसे पहले तो यहाँ पे हम लोग सोल्यूशन निकालेंगे इन सारे क्वेश्चन का। दूसरी चीज़ इसमें ये हम करेंगे जो हम अब तक करते आए हैं, ये ग्यारहवां नंबर है। इसके बाद हम लोग इस चीज़ का एनालिसिस भी करेंगे, ठीक है। एनालिसिस करने से क्या होता है, आप लोगों को पता चला चल जाएगा कि क्या-क्या क्वेश्चन कितने बार आ रहा है। हम जैसे एक्सप्लेन करते रहेंगे, हम बताते रहेंगे कितने बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है। थर्ड चीज़ जो हम इसमें करते हैं, इसमें आप लोगों को इससे रिलेटेड फर्दर क्या आ सकता है, सेम ऑप्शंस को देख के कि और क्या-क्या आने के चांसेस है और पहले भी आ चुका है, ठीक है, वो भी हम आपको एक्स्ट्रा नॉलेज भी आपको बताएंगे कि क्या-क्या चीज़ें और आ सकती है। तो ये सीरीज़ बहुत इंपॉर्टेंट है और ये बहुत सस्ती सीरीज़ है। हमने जो इसका फ़ीस रखा है बहुत कम रखा है। नहीं आपने ज्वाइन किया तो ज्वाइन कर लीजिए, नीचे लिंक दिया रहेगा डिस्क्रिप्शन में, ठीक है। और जो हमारे बैच में जुड़े हुए हैं वो तो देख ही रहे हैं, अराउंड अभी ग्यारहवां चल रहा है, ठीक है। इसके बाद आपको करीब एग्जाम से पहले 20 तक करवा देंगे, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। हमारा सबसे पहला क्वेश्चन जो आ रहा है वो आ रहा है IT modernisation से। और IT modernisation में क्या पूछा जा रहा है, ये पूछ रहे हैं हमसे कि IT modernisation project जो था उसमें how many different segment, कितने डिफरेंट सेगमेंट थे, अलग-अलग खंड कितने थे, IT आधुनिकीकरण परियोजना में कितने खंड थे। तो ये आप लोगों को हमारा, अगर आपने हमारा बैच ज्वाइन किया हुआ है, ठीक है, तो IT modernisation पे हमारा लेक्चर नंबर 28 है। लेक्चर 28 में बहुत लंबा नहीं, 40 मिनट या 50 मिनट का एक वीडियो लेक्चर है और उसी के साथ का एक नोट है, हाथ से बना हुआ नोट। ये अगर आप लोग पढ़ के चले जाएंगे, आपका IT modernisation का 80 से 90%, 100% वहीं से आएगा, ठीक है। तो अब इसमें पूछा जा रहा है बहुत आसान सवाल कि कितने सेगमेंट है, ठीक है, ना नाम पूछा जा रहा है ना कुछ, तो इसका आंसर हो जाएगा 8। 8 साइलोज या सेगमेंट थे IT modernisation में। हम आपको अभी बता भी देते हैं, ठीक है, थ्योरी थोड़ा बहुत समझा देंगे सॉल्व करते करते, ताकि आप लोगों को वो चीज़ याद आ जाए, ठीक है। तो हमारे बैच के जितने स्टूडेंट हैं उनको सबको याद होगा। 8 सेगमेंट थे। पहला अभी शॉर्ट फॉर्म लिख रहे हैं सी एम, ठीक है। दूसरा डी सी एफ, तीसरा आपका एफ एस आई। सबका फुल फॉर्म भी रट्टा मारना है, ये सवाल आप लोगों को रट्टा मार के जाना है, फुल फॉर्म तो आता ही आता है, ठीक है। सी एस आई, ठीक है। फिर पांचवा नंबर हो गया आर एच, छठा नंबर हो गया आपका आर एस आई, सातवां नंबर हो गया आपका एन आई, और आप लोगों का आठवां नंबर और लास्ट जो हो गया वो हो गया एम ओ एच। ये चीज़ आपको याद करनी है। अब इनका फुल फॉर्म देख लेते हैं। तो फर्स्ट है चेंज मैनेजमेंट, चेंज मैनेजमेंट, ठीक है, चेंज मैनेजमेंट। अब आपको बता दें चेंज मैनेजमेंट, जब भी वर्ड चेंज आ जाए, चेंज क्या करना चाहते थे ये लोग? चेंज करना चाहते थे एम्प्लॉयज़ की ट्रेनिंग देना चाहते थे, ट्रेनिंग करके और वर्कशॉप करके एम्प्लॉय का, चाहे जीडीएस हो या नॉर्मल दूसरे डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय, इनको अपग्रेड करना चाहते थे ताकि उनको ज़्यादा टेक्नोलॉजी के बारे में पता हो। तो जब भी सीएम या चेंज मैनेजमेंट आए तो आप लोग जैसे ही ट्रेनिंग वर्ड देखेंगे, वर्कशॉप देखेंगे, उसमें टिक लगा देंगे, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा data centre facility. DCF, DCF का फुल फॉर्म होता है डाटा सेंटर फैसिलिटी। अब ये कहाँ पे है, इसका यहाँ से भी सवाल आ जाता है कभी-कभी, तो आप सभी को इसको याद करना है। डाटा सेंटर फैसिलिटी नवी मुंबई में है, ठीक है। और एक और इससे रिलेटेड सवाल आ जाता है कि डिज़ास्टर रिकवरी सेंटर ये कहाँ पे, तो ये मैसूर में है, ये भी सवाल आ जाता है। तो डाटा सेंटर फैसिलिटी का काम ये था कि इंडिया पोस्ट जो हमारा पोस्ट ऑफिस है उसको प्राइमरी डाटा, जितने भी डिटेल्स आते हैं, जितने भी डाटा होते हैं उनको कवर, अ, जो है, अ, संभाल के रखना, ठीक है। और डाटा, अ, डिजास्टर रिकवरी सेंटर का काम था कि ये जो अगर डाटा किसी तरह से हमारा हैक हो जाता है, करप्ट हो जाता है, तो मैसूर में जो डाटा रिकवरी सेंटर है वो इसको, इस चीज़ को संभाल लेगा, ठीक है। नेक्स्ट है एफ एस आई, जो कि फाइनेंशियल सिस्टम इंटीग्रेटर है। हमारे नोट्स में आ जाके आप पढ़ लीजिएगा, फाइनेंशियल सिस्टम इंटीग्रेटर, ठीक है। अब इसका काम क्या था, इसमें कोई भी बैंकिंग, ठीक है, core banking, core insurance, cash management, financial है ना, तो फाइनेंशियल चीज़ें संभालना इसका काम था। फोर्थ नंबर पे आप लोगों का आ जाता है सी एस आई, जो कि होता है आपका core system integrator. System integrator मतलब इसमें सिस्टम या सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो काम थे इनको संभालना इस चीज़ का काम था, ठीक है। जैसे पी ओ एस बी हो गए, daily account, I P B S, ये जो मेनू होता है सॉफ्टवेयर में जो मेनू वगैरह होता है, इनके जो काम है ये सब सी एस आई संभालता था। रूरल हार्डवेयर, आर एच मतलब रूरल हार्डवेयर। अब रूरल हार्डवेयर में क्या होता है, रूरल में क्या है, हमारे ब्रांच पोस्ट ऑफिसर्स है, उन ब्रांच पोस्ट ऑफिसर्स में हैंड हेल्ड डिवाइस देना, स्मार्ट कार्ड देना, सिम कार्ड देना, ये सारे काम रूरल का जो था इन्होंने संभाल लिया था। अब आ जाता है हम आर एस आई में। आर एस आर एस I जो था वो था हमारा रूरल सिस्टम इंटीग्रेटर। वर्ड से समझ जाइए, रूरल मतलब हमारा ब्रांच पोस्ट ऑफिस, सिस्टम यानी हम लोग के जो सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हैं रूरल हार्डवेयर में, उन चीज़ का जो सिस्टम होता है, ठीक है। तो रूरल सिस्टम इंटीग्रेट करता था ये, ठीक है। इसमें आप लोगों को ये एन एस I ने दिया था। तो सॉफ्टवेयर से रिलेटेड जो आपका रिंग डिवाइस में हो गया या डिवाइसेस में जो भी सॉफ्टवेयर इस्तेमाल होते हैं वो। नेक्स्ट हो गया नेटवर्क इंटीग्रेटर। नेटवर्क से आप लोग समझते हैं आपके मोबाइल में भी जो नेटवर्क आता है, तो इंडिया पोस्ट में भी जितने भी सिस्टम्स हैं, जितने भी कंप्यूटर्स हैं, उनमें भी इंटरनेट देने की ज़रूरत है, नेटवर्क देने की ज़रूरत है, जो कि साईफाई के थ्रू दिया गया था और बी एस एन एल का इस्तेमाल करके नेटवर्क देने का इस्तेमाल किया गया था। अब इसमें भी दो सवाल और आ जाते हैं, इसके दो और क्लासेस है, एक है N S P one network service provider one और एक है एन एस पी टू। यहाँ से भी सवाल आ जाता है, ठीक है, कितने इसमें एन एस पी होते हैं। नेक्स्ट और लास्ट हो गया हमारा एम ओ एच, आठवां नंबर है एम ओ एच। इसका फुल फॉर्म होता है आप लोगों का, ठीक है, इसका जो नेट मेल ऑपरेशन हार्डवेयर, ठीक है। तो ये मेल ऑपरेशन हार्डवेयर, जो भी हार्डवेयर से रिलेटेड सामान आ हुआ था, कंप्यूटर देना, स्कैनर देना या फिर दूसरी चीज़ें और प्रोवाइड करना, है ना, यूपीएस देना, ये सब मेल ऑपरेशन हार्डवेयर इस सेगमेंट के अंतर्गत किया गया था, ठीक है। एक हो गया रूरल हार्डवेयर, कंफ्यूज नहीं करना, ये रूरल एरिया के लिए था, और एक है आपका मेल ऑपरेशन, मेल को ऑपरेशन करने के लिए, मेल का जो जितने भी काम करने के लिए हार्डवेयर इस्तेमाल किए जाते हैं वो आ जाता है एमओएच में। तो ये आठ सेगमेंट है। हमारा जो बैच है जिन्होंने ज्वाइन किया उनको जो है कंसेप्ट क्लियर हो गया होगा, ऑलरेडी है उनका कंसेप्ट क्लियर, और आप लोग भी इस चीज़ को ध्यान रखिएगा। IT modernisation से कई सारे सवाल आते हैं, ये सब आप लोगों को ध्यान रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जो ए टी एम्स थे इंटर ऑपरेबल कब से हुए थे? एटीएम निम्नलिखित तिथि से अंतर संचालनीय कब हुआ था? तो इसका आंसर हो जाएगा 31/12/2016। तो ये जो है दो तीन डेट्स आप लोगों को याद रखनी होती है। अब आपका जो एग्ज़ाम है, एग्ज़ाम से पहले क्या-क्या चीज़ें लॉन्च हुई है उन चीज़ों की डेट यानी करंट अफेयर थोड़ा बहुत आप लोगों को पढ़ के जाना पड़ेगा, ठीक है। अब इसका आंसर बहुत लोगों को नहीं पता होगा और बहुत खुल के भी ये डिपार्टमेंट ने नहीं बताया है, लेकिन इस साल के लिए जो जो करंट अफेयर हमने इंपॉर्टेंट बताई, बताई है वो आप लोग ज्वाइन कर लीजिएगा। तो आप लोग वो बैच, बैच तो नहीं है, आप लोग नॉर्मल टेलीग्राम ग्रुप में जुड़ सकते हैं, वहाँ पे भी हम लोग शेयर करते हैं, और हमारा जो पेड बैच है उसमें भी जुड़ सकते हैं, ठीक है। फ्री वाले में आप लोगों को करंट अफेयर मिल जाता है और जो पेड वाले में इसमें आपको पूरा स्टडी मटेरियल मिल जाता है, ठीक है। चले नेक्स्ट देखते हैं, इसमें पूछा जा रहा है कि which of the following is true in case of network integrator. Network integrator जो हमने आपको भी पढ़ा है, उसमें बताया कौन सा इनमें से निम्नलिखित में से सच है, कौन सा सत्य है। तो इसमें बताया जा रहा है कि it has a three network provider, primary, secondary and tertiary, ठीक है। इसमें पहला ऑप्शन बोल रहा है कि इनके पास एनएस, आपका जो नेटवर्क इंटीग्रेटर है इनके पास तीन ये कंपोनेंट है, तीन है टाइप्स, और इसमें आ जाता है प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, जो कि N S P one, N S P two, N S P three. तो क्या हमने ये आप लोगों को पढ़ाया था? जी नहीं, तीन तो हमने नहीं पढ़े। नेक्स्ट है, इसमें सिर्फ एक ही नेटवर्क है एन एस पी वन, तो एक भी नहीं पढ़ा हमने। It has two networks, N S P one और एन एस पी टू। अभी थोड़े देर पहले ही हमने आपको पढ़ाया कि इसमें दो होते हैं, एन एस पी वन और एन एस पी टू। तो ये वाला सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, जो कि आप लोगों को ऑलरेडी हम कवर करा चुके हैं। नेक्स्ट इसका एन एस नेटवर्क इंटीग्रेटर से एक और क्वेश्चन आया है कि एन आई का फुल फॉर्म आपको बताना है। तो सारे फुल फॉर्म्स आप लोगों को पढ़ के जाने हैं, जो भी IT modernisation से पूछा जा रहा है, क्योंकि आप लोगों का जो टॉपिक एग्जाम में पूछा गया है वो IT modernisation का बेसिक टर्मिनोलॉजी पूछा गया है। टर्मिनोलॉजी से मतलब होता है जो एक शब्द होते हैं उनको आप लोगों को अच्छे से पढ़ के जाना है। डेफिनेशन इतना नहीं भी पढ़ेंगे तो भी चलेगा, पर ये जो आठ कंपोनेंट है इसमें क्या-क्या चीज़ें आई है और इनके जो फुल फॉर्म है ये आपको पढ़ के जाना है। तो एनआई का फुल फॉर्म आप सभी को हमने ऑलरेडी बता दिया है, ये है नेटवर्क इंटीग्रेटर, ठीक है, नेटवर्क को इंटीग्रेट करना। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और आ गया है IT modernisation से। ये जो भी सर्कल है, ठीक है सर, पहले तो आपको हर सर्कल का पढ़ के जाना है। जो भी सर्कल है इस सर्कल ने IT modernisation को बहुत ज़्यादा अहमियत दी है, ठीक है। What was the change management stream of IT modernization? तो हमने आपको बोला था चेंज मैनेजमेंट जैसे ही सुनेंगे आप पहले देख लेंगे कहाँ पे ट्रेनिंग और वर्कशॉप है। तो देखिए यहाँ पे सी ऑप्शन में ट्रेनिंग है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा C, training and preparing all of the departmental employees including GS, इनको ट्रेनिंग करना, ठीक है। चल नेक्स्ट है हमारा एफएसआई का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो आपका financial service integrator right answer हो जाएगा, बहुत ज़्यादा टाइम इसमें नहीं वेस्ट करेंगे। अब आ जाता है हम प्रोडक्ट एंड सर्विस से एक क्वेश्चन आया है स्मॉल सेविंग स्कीम से पोस्ट ऑफिस का, कि जो मिनिमम और मैक्सिमम सम अश्योर्ड होता है आरपीएलआई में, ये बताना है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, मिनिमम और मैक्सिमम। तो आपको ये जो है अभी जो लेटेस्ट चल रहा है वो है मिनिमम फाया आपका दस हज़ार, मिनिमम दस हज़ार और मैक्सिमम दस लाख, ठीक है। आरपीएलआई की बात की जा रही है, पीएलआई की नहीं। नेक्स्ट हम देखते हैं in respect of child policy the child age भी, तो ये जो, आ, जो बीमा योजना है, है ना, बाल भी योजना होता है आप लोगों का, उसमें जो एज लिमिट है वो कितनी रखी गई है बच्चों के लिए, तो ये पाँच में से बीस, ठीक है, पाँच से बीस, ठीक है। तो ये एज लिमिट, ये एज लिमिट आप लोगों को याद करनी है। अब आपको बता दें आरपीएलआई और पीएलआई के लिए आप लोगों को वेबसाइट में जो है एग्ज़ाम से पहले पढ़ के जाना है, क्योंकि ये लगातार चेंज होते रहते हैं, तो एग्ज़ाम से पहले एक नज़र इसमें देख के जाना है। नेक्स्ट क्वेश्चन एक और स्मॉल सेविंग्स स्कीम्स में से पीएलआई से आया हुआ है, यह है कि यु, युगल सुरक्षा जो जॉइंट लाइफ अश्योरेंस होता है इसका टर्म पीरियड कितना होता है, मिनिमम और मैक्सिमम आप लोगों को बताना है। तो इसका आंसर हो जाएगा ये जो जॉइंट लाइफ अश्योरेंस होता है इसका मिनिमम पाँच साल और मैक्सिमम बीस साल के लिए होता है, ठीक है, युगल सुरक्षा जिसे कहते हैं। नेक्स्ट है हमारा the nomination can be made in PLI. कितने पीएलआई में नॉमिनेशन हम लोग नॉमिनी का नाम रख सकते हैं? तो आपको बता दें मैक्सिमम जो नॉमिनी के हम लोग कर सकते हैं वो है तीन, मैक्सिमम थ्री, ठीक है। यूपीयू का फुल फॉर्म पूछा गया है, वेरी इंपॉर्टेंट। और यहाँ से आपको बता दें यूपीयू और एपीपीयू, ठीक है, एशियन पैसिफिक पोस्टल, इन दोनों की डिटेल्स आपको रटी हुई होनी चाहिए। ये एग्जाम में रिपीट हंड्रेड परसेंट हर साल होती है, ठीक है। तो यूपीयू का फुल फॉर्म क्या होगा, आपको यूपीयू के बारे में थोड़ा सा बता देते हैं पहले, इसके बाद आपको हम आंसर बताएंगे। यूपीयू यानी यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन, बहुत इंपॉर्टेंट यूनियन है। इसकी शुरुआत हुई थी नौ अक्टूबर 1874 को, ठीक है। ये जो है एक यूनाइटेड नेशन की बॉडी है, ठीक है, यूनाइटेड नेशन इसको इसका पेरेंट कह सकते हैं, ठीक है, गार्जियन है। और ये इसका हेडक्वार्टर सबसे इम्पोर्टेंट, ये बर्न शहर में है जो कि आप लोगों के स्विट्ज़रलैंड में पड़ता है, ठीक है। नेक्स्ट चीज़, इसमें 192 मेंबर्स है और ये इंडिया, इंडिया जो है इसको जो ज्वाइन किया था इंडिया ने, वो किया था अराउंड अराउंड 1876 में, यानी यूपीयू बनने के दो साल बाद ही इंडिया ने इसको ज्वाइन कर लिया था, ठीक है। तो ये दो तीन चीज़ें याद रख के जाएंगे, ठीक है। इसको आप लोगों को एक तरह से रट्टा मार लेना है। और एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन के बारे में भी आपको थोड़ा सा रट्टा मार लेना है, इसकी भी दो तीन चीज़ें आप लोगों को रट के जानी है। ये फर्स्ट जुलाई 1982 को इसकी शुरुआत हुई थी। इसका जो आ, आपका ये हेडक्वार्टर है ये बैंकॉक शहर में है जो कि थाईलैंड में पड़ता है, ठीक है। और ये अभी इन जो प्रेसिडेंसी है ना, अभी जो प्रेसिडेंसी है यानी जो लीडर है इसका यूनियन का, वो इंडिया है, इसीलिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है इसको याद करना। और इसके जो अभी सेक्रेटरी जनरल है वो है विनायक प्रकाश सिंह। अब ये क्यों है, क्योंकि अभी इंडिया लीडर है इसलिए ये हो गया आपका विनायक प्रकाश सिंह। और इंडिया ने कब ज्वाइन किया था, तो इंडिया ने ज्वाइन किया था 1973 में, ठीक है। चलिए 1873 में। ये चीज़ें आप लोगों को रट के जानी है, नोट डाउन कर लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आ रहा हमारा स्मॉल सेविंग स्कीम से। Amount invested in Kisan Vikas Patra double कितने दिन में हो जाता है? तो किसान विकास पत्र में जब आप अमाउंट डालेंगे ये डबल हो जाएगा 115 महीनों में, ठीक है। तो ये 113 115 ये चेंज होता रहता है जैसे जैसे आ, जैसे जैसे आप लोगों का एसबी ऑर्डर आता है तो वो चेंज होता रहता है। तो एग्जाम से पहले एक बार उसको देख के जाइएगा। A station bundle is justified when there are more than dash, यानी एक स्टेशन बंडल तब उचित होता है जब कितने लेटर अनरजिस्टर्ड मेल होते हैं कि वो स्टेशन बंडल बन जाता है। तो आप लोगों को स्टेशन बंडल के बारे में, बंडल जो होते हैं उनके बारे में थोड़ा बहुत नॉलेज लेके जाना है, अभी हम आपको बता देते हैं। देखिए लेबल बंडल के बारे में बताएंगे। ये स्टेशन बंडल लेबल बंडल का ही एक हिस्सा है।
ठीक है, तो ये जो बंडल होता है, बंडल का मतलब क्या होता है, जब भी हम कोई भी पोस्टल आर्टिकल को एक फेस में एक एक के ऊपर एक कलेक्ट कर कलेक्शन करें और उसको हम बांध दें चाहे चेक स्लिप से, तो उसको बंडल बोलते हैं ना। बंडल पैसे का भी, नोट का भी बंडल होता है, उसी तरह से। तो अब लेबल बंडल जो होता है वो होता है जितने भी अनरजिस्टर्ड आर्टिकल हो गए, ठीक है, अनरजिस्टर्ड आर्टिकल हो गए लेटर मेल के, ठीक है, लेटर मेल के, यहाँ पे लिखा भी हुआ है ना, अनरजिस्टर्ड जो होता है लेटर मेल के होते हैं। अगर इनको हम इनका फेस समुखन कर दे, मुखन कर दे, फेस को एक साथ रख दे, फेस को सामने की तरफ रख के एक चेक स्लिप लगा दे टॉप पे, तो ये बन जाता हमारा लेबल बंडल। अब ये जो आ, होता है दो तरीके का होता है, इसमें दो क्लासेस होती है, ठीक है। एक होता है आपका स्टेशन बंडल जहाँ से ये सवाल पूछा गया है, और एक होता है आपका सॉर्टिंग बंडल, ठीक है। अब स्टेशन बंडल बहुत आसान है। स्टेशन बंडल का मतलब यही होता है कि ये आसपास के जगहों के लिए है और अभी इसका सॉर्टिंग करके इसको आगे भेज दिया जाएगा, ठीक है। अभी इसको जो है भेज दिया जाएगा। और जो सॉर्टिंग बंडल होते हैं उनको आगे और जाना होता है, उनकी जर्नी और आगे होती है। अब स्टेशन बंडल का ये रूल है पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम में, वॉल्यूम फाइव में, कि स्टेशन बंडल जब चौदह के आसपास हो जाए, यानी चौदह हो जाए, तो अब इसको हम बंडल बना के आगे डिस्पोज कर देते हैं, ठीक है। तो इसका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा सी, चौदह अनरजिस्टर्ड लेटर मेल जब हो जाता है, ठीक है, तब तो उसको एक स्टेशन बंडल बना के आगे वितरित कर दिया जाता है। वही सॉर्टिंग जो होता है उसमें आपका और आगे की लिमिट है, ये है कि उसकी और एक्स्ट्रा थोड़ी डिटेल हम आपको एक्स्ट्रा बता देते हैं। वैसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि नहीं हमें नहीं पता, लेकिन बता देते हैं कि ये जो सॉर्टिंग बंडल है इसको हम आगे फर्दर दो टाइप में डिवाइड कर सकते हैं। एक है एक्सप्रेस्ड बंडल, एक्सप्रेस मतलब इसको अभी इमीडिएटली डिस्पोज करना है, ठीक है। एक और होता है, एक और होता है डिफर्ड, ठीक है। जो जो डेफर्ड होता है उसका मतलब होता है कि अभी इसको आराम से बाद में डिस्पोज किया जाएगा। तो ये चीज़ आपने याद रखना। एक टेरिटोरियल बंडल भी होता है। टेरिटोरियल बंडल जो होता है वो होता है आपका जब 25 से ज़्यादा हो जाए, ठीक है, तब अगर किसी फॉरेन कंट्री में जाना है, दूसरे टेरिटरी में जाना है, तो उसको टेरिटोरियल बंडल कहता है, ठीक है। तो हमने कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा बता दिया, इतना एग्जाम पे बहुत ज़्यादा पूछा नहीं जाता। इसका आंसर था चौदह, ठीक है, फोर्टीन। चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं, a letter posted insufficiently prepaid is charge on delivery with, यानी कि अपर्याप्त रूप से प्रीपेड पोस्ट किए गए एक पत्र को डिलीवरी में आ, ये कौन से कंडीशन में कितना जो है फाइन लगाया जाएगा। तो आपको बता दें, जब भी एक लेटर को इनसफिशिएंटली पेड करके भेजा जाता है, यानी कि जितना अमाउंट था उससे कम में, तो उसको चार्ज किया जाता है double the amount of deficiency, ठीक है। आप मान के चलिए अगर वो आपको चार रुपये का उसमें स्टम्प लगना था या पेमेंट करना था, चार्ज लगना था, तो अगर आपने दो रुपये सिर्फ दिए हैं तो आपकी जो डेफिशिएंसी हो गई वो दो रुपये हो गई, अब उसका डबल हो जाएगा डबल हो जाएगा, ठीक है। दो, उसका डबल जब हो जाएगा तो जो अमाउंट होगी वो आपको देनी पड़ेगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट है हमारा Premature withdrawal is allowed in Sukanya Samriddhi account after the girl attains the age of dash, यानी कि लड़की की आयु डैश हो जाने के बाद सुकन्या समृद्धि खाते से समय से पहले निकासी हो जाती है। तो हमने आप लोगों को बताया था प्री मैच्योर से रिलेटेड चीज़ें आप लोग पढ़ लीजिएगा कि अकाउंट को जब हम प्री मैच्योर क्लोज करवाते हैं, अमाउंट निकलवाते हैं, तो वो कब होता है, वो चीज़ आपको ध्यान से रखनी है। तो ये है अठारह जो साल जब लड़की की हो जाती है तब हम इसको निकलवा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा memorandum of distribution of work, ठीक है, memorandum of distribution of work जिसको M S eleven form number से जाना जाता है, ये भी सवाल आ सकता है यहाँ से। वो इशू कौन करता है, तो आप सभी को पता होगा वो डिविजनल सुपरिटेंडेंट करते हैं, ठीक है। चले नेक्स्ट है प्रिजर्वेशन ऑफ नॉमिनल रोल। अब नॉमिनल रोल का प्रिजर्वेशन बहुत बार रिपीट होता है, लगभग हर साल दो चार सर्कल के पेपर में पूछा ही जाता है कि नॉमिनल रोल का प्रिजर्वेशन पीरियड क्या है, संरक्षण अवधि क्या है। अब ये इसीलिए पूछा जाता है क्योंकि इसको जो संरक्षण करना होता है ये परमानेंट करना होता है, ठीक है, इसीलिए ये सवाल बार बार पूछा जाता है। वैसे और भी पूछा जाता है कि वर्क पेपर, आरएमएस के वर्क पेपर कब तक प्रिजर्व किए जाते हैं, अठारह महीने, और इसी तरह से बहुत सारे दो तीन सवाल पूछे जाते हैं, लेकिन सबसे ज़्यादा रिपीट होता है नॉमिनेशन रोल, क्योंकि इसको हमेशा परमानेंट रखना पड़ता है संरक्षण में, ठीक है। तो ये सवाल आप लोग याद करके जाइएगा। अब क्वेश्चन आया हमारा मनी ऑर्डर वॉइड कब होता है, तो ये चैप्टर है वॉइड मनी ऑर्डर, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब इसका डेफिनेशन भी आपको पता होना चाहिए, वॉइड मनी ऑर्डर क्या किसे कहते हैं, ठीक है। तो शून्य, जो मनी ऑर्डर शून्य इसे कहते हैं जब आप लोगों का पे को, यानी जिसको अमाउंट मिलना था उसको हम लोग पैसे दे नहीं पाए, भेजवा नहीं जा पाया वो मनी ऑर्डर। अब जो सेंडर है, सेंडर को भी वो मिल नहीं रहा, उसको भी हम अभी अमाउंट नहीं दे पा रहे। अब ये वॉइड मनी ऑर्डर जो है, मनी ऑर्डर वॉइड हो जाएगा। अब इसमें जो अमाउंट है ये अमाउंट सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में चला जाएगा, पर एक टाइम तक पोस्ट ऑफिस वेट करेगी कि चलो सेंडर या इनमें से कोई मिल जाए। तो वो टाइम क्या है, वो है दोस्तों बारह महीने, यानी एक साल तक वेट करती है और उसके बाद ये मनी ऑर्डर वॉइड हो जाता है, तब उसको वॉइड पूरी तरह से कह सकते हैं, ठीक है। बारह महीने के अंदर कभी भी सेंडर या एड्रेस ही आके पता करता है तो वो अमाउंट वापस उसको देना पड़ता है, अगर नहीं करता तो वो सेंट्रल गवर्नमेंट के खाते में चला जाता है। तो इसमें ऑप्शन में क्या-क्या दिया हुआ है, इसमें बताया जा रहा है at the beginning of month of following month, ठीक है, यानी इसके जारी होने के महीने के बाद के महीने की शुरुआत में। तो ये तो महीना आ गया, ये इससे रिलेटेड नहीं है।
ठीक है, जारी होने के महीने के अंत में, ठीक है, जैसे जनवरी में हुआ, जनवरी के पाँच तारीख को हुआ, जनवरी थर्टी वन को से पहले अगर आ जाता है तो ठीक है, चल जाएगा। तो ये भी गलत है, महीना तो है ही नहीं इसमें। इसके जारी होने के महीने के बाद के महीने के अंत में, तो ये भी सारे गलत है। हमने जैसा आपको होता ये होता है ट्वेल्थ मंथ, बारह महीने तक, ठीक है, तो इसके बाद वॉइड हो जाता है। SO daily account is also known as B A C G twelve. तो आप लोगों को जितने भी फॉर्म नंबर्स है ये सब अच्छे से याद करने, फॉर्म शॉर्ट फॉर्म नंबर्स वगैरह, प्रिजर्वेशन वगैरह, ये दो तीन चीज़ें याद करके जानी है, ठीक है। PPF account is opened with minimum amount of, PPF account minimum कितने रुपए में खुल जाता है, तो ये पाँच सौ रुपये में ही खुल जाता है, ठीक है। नेक्स्ट है transit bag must be closed and seal in presence of, जो आपका ट्रांजिट बैग होता है वो किसके प्रेजेंस में क्लोज और सील किया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा head sorting assistant, mail guard या मेल एजेंट, ठीक है, इनमें से कोई भी सामने हो तो कर सकता है। या नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा आया है Asian Pacific Pacific postal union से, जो हमने ऑलरेडी आपको पहले भी बताया कि यहाँ इन दोनों टॉपिक से क्वेश्चन आएंगे ही आएंगे, तो आप लोग आराम से इसको कवर करके जाइएगा, ठीक है। तो आपको बता दें ए पी पी यू कब इस्टेब्लिश्ड हुआ था, ये हुआ था फर्स्ट जुलाई 1982 को। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है, बैंकॉक थाईलैंड में है, ठीक है। इंडिया के पास प्रेसिडेंसी है अभी, सेक्रेटरी जनरल विनायक प्रकाश सिंह है, ठीक है। ये चीज़ें आप लोग याद करके जाएंगे। नेक्स्ट है, यदि विदेशी डाक के तहत कोई अवैतनिक या कम भुगतान वाली पंजीकृत लेख काउंटर पर प्रस्तुत किया करता है तो उसके साथ क्या ट्रीट किया जाता है, यानी इसमें क्या हुआ, अनपेड या अंडरपेड, जिसे हम इनसफिशिएंटली पेड भी कहते हैं, वो रजिस्टर्ड आर्टिकल है और ये फॉरेन पोस्ट का कोई आर्टिकल है और इसको हम काउंटर में लेके आएंगे तो उसके साथ क्या किया जाएगा, तो इसको it can not be registered and refuse. First option ही सही है, इसको रजिस्टर नहीं किया जाएगा और इसको रिफ्यूज़ कर दिया जाएगा, ठीक है, क्योंकि फॉरेन पोस्ट से रिलेटेड है। लाइव में सर्वे कब होता है, तो ये होगा आपका मंथली बेसिस पे होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मार्क the correct option, इनमें से कौन सा करेक्ट ऑप्शन है आप लोगों को मार्क करना है। For the purpose of bag account post office is a unit bag office, ठीक है, बैग अकाउंट के लिए जो पोस्ट ऑफिस होता है वो यूनिट बैग ऑफिस होता है। तो आपको पता ही है यूबीओ यूनिट बैग ऑफिस सारे पोस्ट, ऑल पोस्ट ऑफिसेज, सिर्फ बीओ और ब्रांच ऑफिस और एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल एसओ को जो होता था इनको हटा दे तो सारे ही पोस्ट ऑफिस यूबीओ यानी यूनिट बैग ऑफिस होता है। तो ये बात सही है बिल्कुल। Memo of authorise balance is issued by senior superintendent of post office और आरएमएस, ठीक है। तो इसमें बताया जा रहा है एक बैलेंस ऑथराइज एक बैलेंस दिया जाता है इन पोस्ट ऑफिस को, चाहे एसपी द्वारा, सुपरिटेंडेंट द्वारा या सीनियर सुपरिटेंडेंट द्वारा या आरएमएस द्वारा। तो ये बात भी सही है कि एक उनको ऑथराइज बैलेंस रखना कि इतना रखना है बैग, इतना दे देना है वगैरह वगैरह, ये दी जो है अलाउड होती है। तो ये भी चीज़ सही है।
Diagram of sorting case is prepared by SRM, ये बात भी सही है, तो इसका ऑल ऑफ द राइट जो होगा करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, सारे पॉइंट इनके सही है। सबसे पहले पॉइंट बोला कि जो पोस्ट ऑफिस होता है वो एक यूनिट बैग ऑफिस होता है, ये बात सही है बिल्कुल। ठीक है, फिर एक ऑथराइज बैलेंस दिया जाता है हर पोस्ट ऑफिस को कि तुम्हें इत फलाना बैग इतने रखने हैं इस महीने में, तो ये बात भी सही है। और ये सॉर्टिंग केस का जो डायग्राम है एसआरएम बनाते हैं, ये भी सही है। ठीक है, नेक्स्ट है the weight limit of pattern and sample packet is, तो आपको बता दें कि इस किलो जो है कि कितना मैक्सिमम केजीज है वो तो आप लोगों को हर चीज़ का रट्टा मार के जाना है। लेटर आपका, फिर बुक पैकेट और जो जो रिपीट होता है हम आपको बता देते हैं। लेटर का बहुत ज़्यादा रिपीट होता है, बुक पैकेट का बहुत ज़्यादा रिपीट होता है, ठीक है, ब्लाइंड लिटरेचर का बहुत ज़्यादा रिपीट होता है, ये सारी चीज़ें रिपीट होता है। पर पैटर्न एंड सैम्पल पैकेट बहुत कम रिपीट होता है, तो पर इसको भी याद रख के ही जाना है। ये है आपका दो किलो तक। ठीक है, सैम्पल भेजना है तो बहुत ज़्यादा तो नहीं भेजेंगे, दो किलो तक अलाउड होता है। ठीक है, parcel can be booked at BO, जो ब्रांच पोस्ट ऑफिस में पार्सल बुक किए जाते हैं कितने किलो तक का किए जा सकते हैं, वो तो टेन किलो तक कर सकते हैं। यहाँ से एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट और आता है कि जब भी आपका पार्सल चार केजी के ऊपर हो जाता है तो उसको रजिस्टर्ड करना कंपलसरी होता है। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए, maximum size limit of parcel, parcel का मैक्सिमम साइज लिमिट बताना है, तो ये चार ऑप्शन है, जिनको याद होगा वही बता पाएंगे कि लेंथ वन मीटर होता है और लेंथ प्लस गर्थ 1.80 मीटर होता है, यानी लंबाई एक मीटर और लंबाई प्लस परिधि 1.80 मीटर होती है। ठीक है, चलिए वीपी आर्टिकल कितने अमाउंट तक बुक किया जा सकता है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी 5000, मनी ऑर्डर भी 5000 तक का किया जा सकता है। फर्स्ट क्लास मेल कौन सा है, तो आप लोगों को फर्स्ट क्लास मेल तो पता ही होने चाहिए, वो बार बार रिपीटेड है और सबसे ईजी है। ठीक है, लेटर, इनलैंड लेटर कार्ड और पोस्ट कार्ड, ये हमारे फर्स्ट क्लास मेल है। इनको बहुत अच्छी अच्छी सुविधाएं मिलती है, जब हमने पीओ गाइड वन पढ़ाया था आपको बताया था। तो इसका आंसर हो जाएगा, इन, इन तीनों को हम ढूंढेंगे तो ये तो नहीं है, ये भी नहीं है, letter, post card and letter, ये हो गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, अब बुक पैकेट में कंटेन, एक बुक पैकेट में क्या चीज़ें हो सकती है, तो बुक्स तो होंगी ही, सिंपल सी बात है, और कॉम्प्लीमेंट्री कार्ड भी हो सकता है। ठीक है, प्रिंटेड नोटिस और सर्कुलर भी हो सकता है, पर रिटर्न कम्युनिकेशन एक बुक पैकेट के अंदर कोई रिटर्न कम्युनिकेशन नहीं होता क्योंकि वो लेटर में होना चाहिए, तो ये चीज़ हो गई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखते हैं, ईएमएस का फुल फॉर्म बताना है, तो ये तो बहुत आसान है, ये है express mail service. Full form अच्छे से पढ़ के जाइएगा। If an article is refused, अगर किसी आर्टिकल को रिफ्यूज़ कर दिया किसी पब्लिक ने, तो ये पोस्ट ऑफिस में कितने दिन के लिए रखा जाएगा, तो इसका आंसर होगा इसको आरटीएस कर दिया जाएगा इमीडिएटली, क्योंकि अगर रिफ्यूज़ ही हो गया तो उसको पोस्ट ऑफिस पर रखने का मतलब ही नहीं बनता। वहीं एक इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है, अगर किसी ने पोस्ट रिस्टार्ट लिख दिया है तो उसको कितने दिन तक रखना है, तो इसको रखना होता है एक महीने के लिए। अगर वो वीपी आर्टिकल है तो उसको सिर्फ सात दिनों के लिए रखा जा सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी आप लोगों को याद रखनी है। इंटरनेशनल रजिस्टर आर्टिकल के लिए कंपनसेशन क्या है? अब कंपनसेशन इन्होंने बताया नहीं, ये क्वेश्चन गलत है। देखिए कंपनसेशन दो तरीके के हो सकते हैं। अगर पूरी तरह से पूरी तरह से लॉस, डैमेज या और कुछ चोरी वगैरह हो गया, ये एक तरह का कंपनसेशन अलग होता है। और एक होता है कि आपका पार्शियली आधा या कम हुआ, कम डैमेज हुआ, ठीक है, थोड़ा डैमेज हुआ, इस तरह से भी दो तरीके के कंपनसेशन बन जाते हैं। पर नॉर्मली इंटरनेशनल रजिस्टर आर्टिकल का जो कंपनसेशन होता है वो 30 एसडीआर होता है। आप सभी को बता दें 2022 में जो ऑर्डर आया था कंपनसेशन को रिलेटेड, उसमें कुछ चीज़ें बदल दी गई थी कि जब भी रजिस्टर्ड आर्टिकल गुम वगैरह हो जाएगा तो उसमें हम 30 एसडीआर देंगे। अब एसडीआर क्या होता है वो भी बताएंगे, ठीक है। 30 एसडीआर देंगे या फिर इसमें जो कंटेंट गुम हुआ है या जो चीज़ें टूटी है उसका वैल्यू दे दे, उसका वैल्यू का सामान का जो वैल्यू था उस उतने पैसे दे देंगे। अगर वही अगर वो इंटरनेशनल पार्सल है, पार्सल है तो पार्सल में हम thirty S D R forty S D R दे देंगे plus four point five S D R पर के जी के हिसाब से और एक्स्ट्रा दे देंगे इनको, ठीक है। या फिर इनमें से इनका जो पार्सल का जो वैल्यू है वो दे देंगे, जो कंटेंट का वैल्यू है, जो जितनी चीज़ ख़राब हुई उतना दे देंगे, ठीक है, ये होगा। इसके बाद अगर आपका कोई ईएमएस से रिलेटेड आर्टिकल है, एक्सप्रेस मेल सर्विस अभी जो हमने ऊपर पढ़ा था, ठीक है, इससे रिलेटेड है तो हम 130 एसडीआर देंगे क्योंकि ये बाहर का इंटरनेशनल, ठीक है, एसडीआर दे देंगे और या फिर जो वैल्यू कंटेंट का वैल्यू है वो दे देंगे, ठीक है। और इंटरनेशनल ट्रैक पैकेट सर्विस जो होती है इसमें जो हम लोग देंगे या तो हम हज़ार रुपये दे देंगे या तो हम उस वैल्यू का कंटेंट दे देंगे। तो ये 2022 की ऑर्डर के अकॉर्डिंग इतना कंपनसेशन बनता है, ठीक है। तो ये हो गई। अब एसडीआर क्या होता है, जैसे करेंसी होता है, डॉलर हो गया, येन हो गया, ये सारी चीज़ें हो गई, तो आपको बता दें उसी तरह से एसडीआर भी होता है। एसडीआर की वैल्यू इंडियन रुपीज़ में अभी एक सौ दस या बीस के आसपास चल रही है, आप लोग चेक कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब N B P N B M S का फुल फॉर्म बताना है, तो ये हो जाएगा आपका नेशनल बिल मेल सर्विस, ठीक है। इंडिया ने एशियन पैसिफिक पोस्टल यूनियन कब ज्वाइन किया था, तो इसका आंसर हो जाएगा सी नाइन नाइनटीन सेवेंटी थ्री में।
ठीक है, तो ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ आप लोग को याद रखना है। Data centre facility, data recovery centre से एक क्वेश्चन आया कि इसका फुल फॉर्म बताना है, पर ये आप लोग को, आप लोग को ऑलरेडी बता चुके हैं। डाटा रिकवरी सेंटर मैसूर में है, याद रखिएगा। और इसका फुल फॉर्म तो आपको पता ही है, डाटा रिकवरी सेंटर ये मैसूर में है, और उसको आपको कंफ्यूज नहीं करना है data centre, disaster, sorry disaster, यहाँ पे डीआरसी का फुल फॉर्म पूछा गया है, तो इसका कोई भी आंसर सही नहीं होगा क्योंकि इसमें डी का जो होता है डिज़ास्टर होता है। डिज़ास्टर रिकवरी सेंटर ये मैसूर में है, इसको कंफ्यूज नहीं करना है डाटा सेंटर फैसिलिटी के साथ, क्योंकि ये अलग चीज़ है वो अलग चीज़ है। डाटा सेंटर फैसिलिटी नवी मुंबई में है, पोस्ट ऑफिस की प्राइमरी डाटा सेंटर है ये, और डीआरसी जो है मैसूर में है, ये रिकवरी से रिलेटेड है, डिज़ास्टर रिकवरी, ठीक है। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट आ जाता है हमारा जितने भी आर्टिकल होते हैं except VP article, VP article को अगर हम हटा दें, बाकी आर्टिकल में अगर पोस्टे, पोस्टे रिस्टांटे लिखा हुआ है तो इसका मतलब रिस्टांट लिखा हुआ है तो उसको पोस्ट ऑफिस में कितने दिन के लिए रखा जाएगा, तो हमने आपको बताया कि थर्टी डेज यानी वन मंथ के लिए, वन मंथ के लिए रखा जाता है आर्टिकल एक्सेप्ट वीपी, ठीक है। तो इसमें बताया जा रहा है कि देखिए दो होता है पोस्ट रिस्टांट में, दो चीज़ें ध्यान रखनी है। जो आर्टिकल नॉर्मल आर्टिकल्स है हमारे पोस्टल आर्टिकल्स है वो हम थर्टी डेज़ यानी वन मंथ के लिए रखते हैं, और जो वीपी वाले आर्टिकल है उसको सेवन डेज़ के लिए रखते हैं। तो इसके आंसर की में गलत चीज़ दी गई है, ये वन, इसका आंसर सी हो जाएगा, ठीक है। वीपी अगर आर्टिकल बोला होता, ठीक है, तो हम उसको सात दिन का राइट करते। Maximum weight limit of a foreign parcel का जो वेट लिमिट होता है वो आपको बताना है, तो आपको बता दें ये बीस किलो है। ये एक जनरल वेट लिमिट है। जनरल का मतलब है कि हर कंट्री अपना अपना वेट लिमिट तय करता है, पर जनरली एक 20 किलो तक का सामान जो है वो एक्सेप्ट हर कोई कंट्री कर देता है। तो 20 किलो इन्होंने general maximum weight foreign parcel के लिए तय किया हुआ है, ठीक है। चलिए, जो प्रिंटेड पेपर होता है फॉरेन पोस्ट में वो इक्विवेलेंट होता है डैश इन इनलैंड पोस्ट, यानी हमारे, हमने ये ऑलरेडी आपको पढ़ाया हुआ है, जो प्रिंटेड पेपर होता है फॉरेन पोस्ट में वो इनलैंड पोस्ट में किसके बराबर होता है, तो वो बुक पैकेट के बराबर होता है। प्रिंटेड पेपर बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से बार-बार क्वेश्चन पूछा जाता है, तो ये चीज़ आप लोगों को याद रखनी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं हमारा weight of aerogram. Weight of aerogram भी फेवरेट टॉप क्वेश्चन है लोगों का, जो भी एग्जामिनर सेट करता है। तो वेट ऑफ एरोग्राम होता है आप लोगों का थ्री ग्राम्स, ठीक है, मैक्सिमम जो वेट होता है। चलिए आगे पूछा जा रहा है what is the discount rate of a speed post. तो सबसे पहले अगर क्वेश्चन लंबा है तो उसको बांट लेंगे। स्पीड पोस्ट आर्टिकल की बात की जा रही है, इसमें भी जो वर्क इन कस्टमर होता है, देखिए दो तरह का स्पीड पोस्ट के कस्टमर होते हैं। एक होता है आपका वर्क इन कस्टमर, हमारे तरह जो कस्टमर होता है वो वर्क इन कस्टमर होता है, और एक होता है जो आप लोगों का कॉरपोरेट कस्टमर होता है, जो बिजनेस से रिलेटेड कस्टमर होता है, तो इन्होंने बोला कि क्या डिस्काउंट रेट मिलेगा एक वर्किंग कस्टमर को जब वो पोस्ट, पोस्ट ऑफिस में स्पीड पोस्ट का बिजनेस छः हज़ार रुपये देगा, महीने में वो छः हज़ार का स्पीड पोस्ट का बिजनेस दे रहा है, तो उसको कितना डिस्काउंट परसेंटेज मिलेगा। तो आपको दोनों के डिस्काउंट परसेंटेज याद होने चाहिए, चाहे कॉरपोरेट हो या आपके ये हो, ठीक है। तो दोनों का आप लोगों को रट्टा मार लेना है, यहाँ दोनों से सवाल आते हैं अलग अलग घुमा घुमा के। तो आपका सबसे पहले वर्किंग कस्टमर जो होता है उसकी तो दो ही कैटेगरी है, तो वो आप लोग याद कर सकते हैं। एक है दो हज़ार से लेके एक लाख रुपए और इनको फाइव परसेंट का डिस्काउंट मिलता है। तो दो हज़ार से एक लाख का स्पीड पोस्ट बिजनेस किया तो फिर पाँच हज़ार का, पाँच परसेंट का आप लोगों को मिल गया डिस्काउंट। वहीं एक लाख से ऊपर का किसी ने भी स्पीड पोस्ट का बिजनेस दिया तो उनको दस परसेंट का डिस्काउंट मिल गया। ये दो कैटेगरी है। अब हमारा सवाल वर्किंग कस्टमर को था और इसने छः हज़ार का कारोबार किया तो ये आ जाएगा फाइव परसेंट में, क्योंकि एक लाख तक का इसकी लिमिट है। अब वही कॉरपोरेट कस्टमर की बात करें तो इनकी कैटेगरी ज़्यादा है और इसको आप लोगों को ध्यान से समझना भी होगा। एक लिमिट है इनकी, ए, मतलब स्पीड पोस्ट बिजनेस अगर पचास हज़ार से लेके पाँच लाख तक का करता है तो इनको दस परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है, ठीक है। वहीं अगर पाँच लाख से पच्चीस लाख का स्पीड पोस्ट बिजनेस करते हैं तो इनको पंद्रह परसेंट का डिस्काउंट दिया जाता है। नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो है पच्चीस लाख से शुरू होती है और एक करोड़ तक होती है और ये हो जाएगा बीस परसेंट डिस्काउंट, ठीक है। फिर एक करोड़ से पाँच करोड़ की एक और लिमिट होती है जो कि इसको डिस्काउंट दिया जाएगा पच्चीस परसेंट, और जो भी पाँच करोड़ से ऊपर का बिजनेस देगा स्पीड पोस्ट का तो वो थर्टी परसेंट का डिस्काउंट लेगा, ठीक है। तो ये, ये जो है डिस्काउंट स्ट्रक्चर होता है एक वर्किंग कस्टमर के लिए और एक कॉरपोरेट कस्टमर्स के लिए। चलिए नेक्स्ट है आपको स्टेटमेंट दिए हुए हैं, उसमें से करेक्ट ऑप्शन चूज़ करना है। तो फर्स्ट देखते हैं, सीओडी का मतलब होता है कैश ऑन डिलीवरी, तो ये तो सही है, कैश ऑन डिलीवरी होता है। अंडर सीओडी सिस्टम में भी एक्सचेंज वीपी पार्सल, वीपी पार्सल को भी सीओडी सिस्टम के अंदर हम लोग एक्सचेंज किया कर सकते हैं, तो ये भी सही है। लेटर, वीपी लेटर, पार्सल और इंश्योर्ड पार्सल में भी आ, जो भी है भेजा जा सकता है, यानी वीपी पत्र, पार्सल और पार्सल क्षेत्रों के अनुसार बीमाकृत हो सकता है, तो ये भी सही है। इसका आंसर हो जाएगा all of the above. Cash on delivery का डेफिनेशन इन्होंने जो वेबसाइट में वो नीचे इधर उन्होंने चार पॉइंट में दे दिया है, ठीक है। तो ये है। नेक्स्ट है हमारा what is the minimum number of article required for prepared and insured bundle, ठीक है। तो इसमें बोला जा रहा है मिनिमम आर्टिकल कितने होने चाहिए उसको हम इंश्योर्ड बंडल में कन्वर्ट कर सकते हैं या बंडल बना सकते हैं। तो इंश्योर्ड बंडल जो होता है आप लोगों को पता ही होगा, बंडल का मतलब होता है अगर हम एक तरह के, के आर्टिकल को एक साथ रख देते हैं एक के ऊपर एक करके और तो उसको इस बंडल बना देते हैं। हमने ऑलरेडी आपको पढ़ाया था। तो इंश्योर्ड बंडल का जो है, बंडल में क्या होगा, नॉर्मल सी बात है, इंश्योर्ड लेटर होंगे, ठीक है। जो इंश्योर्ड लेटर होता है उनको अगर हम कलेक्शन, उसका कलेक्शन कर दे और उसको एक फेस करके उसको कलेक्शन करके आ, सील कर दे, क्लोज कर दे तो वो हो जाता है, ठीक है। तो इंश्योर्ड बंडल यही होता है, ठीक है। बहुत सारे इंश्योर्ड लेटर को कलेक्ट कर लिया जाए, ठीक है, साथ में एक रजिस्टर लिस्ट लगा देंगे हम लोग, ठीक है, और इसको एक इंश्योरेंस इंश्योर्ड बंड एनवलप के अंदर डाल देंगे। फिर इसको अगर हम क्लोज्ड और सील कर देते हैं तो ये इंश्योर्ड बंडल बन जाता है। अब इसमें बोला जा रहा है क्वेश्चन में कि मिनिमम कितने आ, इसमें इंश्योर्ड लेटर हो गए कि वो एक बंडल बन जाएगा। तो इसका आंसर होगा एक से ज़्यादा, यानी दो हो जाते हैं जब, तभी इसको बंडल बना दिया जाता है, ठीक है। वन एंड मोर होगा, वन और मोर। नेक्स्ट है हमारा a minimum quantity of dash pieces can be accepted under direct post. Direct post एक बहुत इंपॉर्टेंट सर्विस है और यहाँ से सवाल हर साल आता है। जो डायरेक्ट पोस्ट होता है उसके बारे में आपको दो तीन चीज़ें ध्यान रखनी है क्योंकि ये रिपीटेड क्वेश्चन है और इसमें ये चीज़ आपको याद रखना है कि एक डायरेक्ट पोस्ट ऐसा फैसिलिटी और इंटरेस्टिंग फैसिलिटी है जिसमें कोई भी एड्रेस या नाम नहीं लिखा जाता कम्युनिकेशन के उस पर, ठीक है, नाम नहीं होता। अब नाम नहीं होता तो इसका क्या काम है, क्योंकि पोस्ट ऑफिस में जितने भी आर्टिकल है उनमें नाम होगा तभी तो कस्टमर तक जाएगा। तो आपको बता दें जो डायरेक्ट पोस्ट होता है वो एक तरह का एडवर्टाइजिंग या प्रमोशन के लिए होता है, ठीक है, और इसमें कोई भी तरीके का नाम नहीं लिखा होता है। इसको हम लोग जैसे ब्रोचर जैसे बांटते हैं ना, जैसे को आपको रास्ते में मिलते होंगे लोग और उनके हाथों में दे देते हैं और लोग फाड़ के भी फेंक देते हैं, तो वही काम है इसमें भी। तो यही डायरेक्ट पोस्ट का काम है, ये एक तरह का एडवर्टाइजिंग है, इसमें नाम वाम कुछ नहीं लिखेंगे, एडवर्टाइज कर देंगे। और मिनिमम हज़ार इसमें होने चाहिए, ठीक है, अगर मिनिमम हज़ार हुए तभी जाके ये डायरेक्ट पोस्ट में गिना जाएगा। तो हज़ार आर्टिकल इसमें होने चाहिए और ये बल्क में ही हमेशा बुकिंग होती है, तो मिनिमम हज़ार होंगे तो उसका बुकिंग होगा और इसको लेटर बॉक्स में कभी नहीं डाला जाता, ठीक है, इसको बाय हैंड दे दिया जाता है। तो इसका आंसर ए हो जाएगा। दर्पण का फुल फॉर्म बताना है, तो ये तो सिंपल है आप लोगों को, digital advancement for rural post office for a new India, ठीक है, digital advancement of rural post office for new India, Darpan का फुल फॉर्म होता है, ठीक है, digital digital advancement of rural post office, ठीक है, rural post office for a new India, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है हमारा मेघदूत पोस्ट कार्ड का आप लोगों को कितने का आता है वो बताना है, प्राइस बताना है, क्या वो दस पैसे, बीस, पच्चीस पैसे, पचास पैसे या एक रुपये। तो ये पोस्ट कार्ड के रेट बहुत ज़्यादा एग्जाम्स में आते हैं, तो इसका राइट आंसर वैसे तो हो जाएगा आप लोगों का पच्चीस पैसे, लेकिन आपको और भी हम बता देते हैं कि आपका जो सिंगल पोस्ट कार्ड होता है वो आता है पचास पैसे का। मेघदूत पोस्ट कार्ड जो होता है वो आता है पच्चीस पैसे का, ठीक है। आपका जो रिप्लाई पोस्ट कार्ड होता है वो आता है एक रुपये का, और जो प्रिंटेड पोस्ट कार्ड होता है वो आता है छः रुपये का। तो ये चीज़ आपने याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the correct meaning of C B S. C B S का फुल फॉर्म बताना है I T modernisation के अंदर जो होता है, तो ये होता है कोर बैंकिंग सोल्यूशन, ठीक है। और नेक्स्ट क्वेश्चन है, what is the total amount approve for IT modernisation project. तो जब भी IT modernisation project लिखा होगा तो आप लोग फर्स्ट मानेंगे, फर्स्ट वाला जो 2012 में आया था, तो ये था 4909। और अब जो IT modernisation 2.0 में बजट है, इसको भी आप लोग याद करके जाइएगा, ठीक है। पीएलआई कब स्टार्ट हुआ था, तो इसको आग बंद करके आपको रट्टा मार लेना है। ये फर्स्ट फेब 1884 में, ये हर साल पूछा जाता है। और अगर आरपीएलआई पूछ ले तो ये भी आप लोगों को याद रखना है, ये है 24 मार्च 1995 में आया था, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, हमने सॉल्व भी करा दिया, आप लोगों को बता भी दिया कौन कौन से टॉपिक बहुत ज़्यादा रिपीट हो रहा है, आप लोगों को एक्स्ट्रा नॉलेज भी दे दिया। और इसी तरह की चीज़ें हमारी चल रही है सीरीज़ में, और ये इलेवेंथ पार्ट है, हम ट्वेंटी तक करेंगे। और इसमें इतना ही नहीं, जब ये वीडियो लेक्चर होगा इसके बाद एमसीक्यू मॉक टेस्ट भी होगा अलग से, अलग पेपर का, ठीक है। तो वो चीज़ ज्वाइन कर लीजिए, मिनिमम फीस रखी गई है, नीचे लिंक है, आप लोग जुड़ सकते हैं इसमें। धन्यवाद।